mask क्यों नहीं लगाया?
चपेट चपेट मारना चपेट मार चपेट मार चपेट मार चपेट, ऐसी बात करूंगी मैं तो।
mask क्यों नहीं लगाया? लाइव है ना? नहीं ना, तमीज तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर।
मार तो चपेट, मार तो चपेट,
इसको क्यों नहीं बोलता?
तूने वीडियो बना ली ना, चल निकल चल
मार तो चपेट,
mask क्यों नहीं बात करता?
निकल चल, मैंने लगा रखा ना mask, चल निकल फिर, जा जा सीधा जा, तू सीधा जा।
नहीं उसको बोलो ना, challan करो उसका, challan करो उसका, ओ challan कर उसका, किसी गलत फहमी में हो, ठीक है?
हमने लगा रखा ना mask, हमने mask लगा रखा है ना।
नहीं उसको लगा, उसका करना, challan कर। नहीं उसको नहीं लगाया हुआ mask.
भेज दे, जा भेज वीडियो।
नहीं नहीं क्यों नहीं लगाया mask बताया ना? नहीं रुक जा मैडम, उसका challan करो आप, मैडम challan करो उसका।
कौन है? भेज दो वीडियो, किसको भेज?
नमस्कार परिवार, हम हैं आपके साथ अपूर्वा और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the lollipops. दो साल पहले हुआ कुछ ऐसा जो कभी किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। दो साल पहले की दुनिया देखें और अगर अब की दुनिया देखें तो ज़्यादा कुछ तो नहीं बदला, बस दुनिया के आंकड़ों में फ़र्क आ गया। जहां पहले देश में करोड़ों की आबादी थी, वहीं आज मानो जैसे कि इन आंकड़ों पर किसी की नज़र सी लग गई है, और नज़र भी किसी इंसान की नहीं बल्कि एक खतरनाक वायरस की, corona महामारी की। इस corona ने न जाने कितने मासूमों की ज़िंदगी छीन ली, कितने ऐसे परिवार हैं जिनके घर चलाने वाले उनसे छीन लिए। लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी कुछ लोग हमारे हिंदुस्तान में इतने महान हैं जिनकी अकल पर पत्थर पड़ा हुआ है, जिनको लगता है कि corona है ही कहाँ, और जब कोई उनसे mask पहनने के लिए बोलता है तो लोग उल्टा उन्हें ही गाली देने लगते हैं, जैसे कि हुआ इस वीडियो में।
मार चपेट, चपेट मारना चपेट, तेरी गांड में दम है तो मार चपेट, मार चपेट, मार चपेट, ऐसी बात करूंगी मैं तो।
क्यों नहीं लगाया mask? क्यों नहीं लगाया? लाइव है ना? नहीं ना, तमीज तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर।
मार तो चपेट, मार तो चपेट,
तूने वीडियो बना ली ना, चल निकल
इसको क्यों नहीं बोलता?
मार तो चपेट,
चल निकल चल, मैंने लगा रखा ना mask, चल निकल फिर, जा जा सीधा जा, तू सीधा जा।
mask क्यों नहीं बात करता? नहीं उसको बोलो ना, challan करो उसका, challan करो उसका, ओ challan कर उसका, किसी गलत फहमी में हो, ठीक है?
हमने लगा रखा ना mask, हमने mask लगा रखा है ना।
नहीं उसको लगा, उसका करना, challan कर। नहीं उसको नहीं लगाया हुआ mask.
भेज दे, जा भेज वीडियो।
नहीं नहीं क्यों नहीं लगाया mask बताया ना? नहीं रुक जा मैडम, उसका challan करो आप, मैडम challan करो उसका, मैडम challan करो,
कौन है? भेज दो वीडियो, किसको भेजनी है? भेज, भेज वीडियो, भेज वीडियो, भेज वीडियो, बनाइए ना वीडियो, भेज। मैं देखती कौन करता चलान।
मैडम challan करो इसका, मैडम इसका challan करो।
भेज वीडियो, नहीं करती चलान वो बता, नहीं करती वो, नहीं करेगी वो।
मैम इधर देखो आप, मैम आप इधर क्यों नहीं देख रहे? सर इसका challan करो, विशाल भाई challan करो इसका,
हो गया तेरे बोलने से हो गया चलान, हो गया चलान।
हो गया तेरा, चलो गौरव भैया चलो, हमारे पास इतना टाइम नहीं है।
गौरव जी challan करो इसका।
अब भेज दे वीडियो, भेज वीडियो, भेज वीडियो।
तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर, तमीज से बात कर।
नहीं कर रही, जो दम है,
ये देखो इसने, देखो दम तो बहुत है, दम दिखा देता हूँ, आजा आजा ना, एक दो तीन चार, तेरे अंदर है ही नहीं कुछ।
इतना ही दम था, इतना ही दम था, इतना ही दम था। हाँ जाओ उखाड़ ले दो, बस की है, जाओ उखाड़ दो, बस की है, जाओ उखाड़ दो, बस की है तेरे, जाओ उखाड़ दो, बस की है तेरे, तेरे गाड़ में दम उखाड़ दे जूते।
ये ले चल।
ये वीडियो delhi का बताया जा रहा है, लेकिन delhi के किस इलाके का वीडियो है ये अभी तक पता नहीं चल पाया है। इस वीडियो में साफ देखा जा रहा है एक आदमी एक महिला को mask पहनने के लिए बोलता है तो मोहतरमा उल्टा उन्हें ही सुनाने लगती है। इतना ही नहीं, उनकी जुबान से अमृत जैसे शब्द गिरने लगते हैं। बात यहाँ भी नहीं रुकती, बेशर्मी की हद तो तब पार हो जाती है जब लड़की के जस्ट साइड में delhi police ऑफिसर खड़े होते हैं और वो लड़की को बोलने के बजाय लड़के से ही उलझ जाता है।
और लड़की भी लगातार उस लड़के को गाली दे रही होती है। ये वीडियो delhi का बताया जा रहा है, लेकिन delhi के किस इलाके का ये वीडियो है अभी तक पता नहीं चल पाया है। इस वीडियो में साफ देखा जा रहा है एक आदमी एक लड़की को mask पहनने के लिए बोलता है तो मोहतरमा उल्टा उन्हें ही सुनाने लगती हैं। इतना ही नहीं, उनकी जुबान से अमृत जैसे शब्द गिरने लगते हैं। बात यहाँ भी नहीं रुकती, बेशर्मी की हद तो तब पार हो जाती है जब लड़की के जस्ट साइड में एक जवान खड़ा होता है और वो लड़की को बोलने के बजाय लड़के से ही उलझ जाता है और लड़की भी लगातार उस लड़के को गाली दे रही होती है, दम की बात करने लगती है। इतना ही नहीं, एक लेडी कांस्टेबल भी वहाँ गाड़ी में मौजूद होती है जिसने भी अपनी आंखों पर पट्टी बांध के रखा होता है। लड़का बोलता रहा इसका challan काटो, इस लड़की को बोलो, लेकिन मजाल है कि किसी ने उस लड़की के खिलाफ कोई एक्शन लिया हो। मिली हुई खबर के अनुसार corona का जो थर्ड वेव है वो तीन महीने बाद आने की संभावना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग लापरवाही करें, क्योंकि एक लापरवाही पड़ सकती है आप पर और आपके पूरे परिवार पर भारी। तो अपना बहुत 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 ज़्यादा ध्यान रखिए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर करिए। और सबसे खास बात, mask लगाना मत भूलिए, क्योंकि दो गज दूरी mask है ज़रूरी। धन्यवाद।